दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि फिल्मों में जो कार ब्लास्ट, कार का एक्सीडेंट और कार से रेलेटड जो भी शॉट्स होते है उसमें 50 लाग से भी ज्यादा की कार का डाइरेक्टर एक बार में नुकसान कैसे कर देते हैं। ऐसा दरसल इसलिए मुम्किन होता है क्योंकि ये सारे शॉट्स रियल की गारियों से नहीं बलकि तोए कार से शूट किया जाता है जो हूबहू रियल कार की तोए कॉपी होती है। वीडियो में आप देख सकते है किस तरह से प्लाइवुड के उपर मिटी डाल के तोए कार को रखा गया है और कैमरामें जूम इन करके पास से शॉट लेता है ताकि सब एक दम रियल लगे। कार को हवा में उच्छालने के लिए धागे का इस्तेमाल किया जाता है और बैक ग्राउंड में ग्रीन स्क्रीन यानी की हरे पर्दे इसलिए लगाए है ताकि बाद में अपने हिसाब से ग्रीन स्क्रीन हटा के अपने मन मर्जी का बैक ग्राउंड दे दिया जाए। सिर्फ यही नहीं आपने फिल्मों में एक के पीछे एक कारों की काफिला चलते हुए देखा है मानो कोई VIP जा रहा है और उक से आगे पीछे बोडी गार्ड्स गाड़ियों में सवार है। ऐसे शॉट को कुछ इस तरह से गाड़ियों के नीचे टेप लगा के शूट किया जाता है ताकि ऐसा लगे की साड़ी गाड़ियों समानतर स्पीड से एक के पीछे एक चल रही है।